Hello Assalamualaikum friends, हमारी बहुत सी प्रेग्नेंट महिलाओं का ये सवाल होता है कि pregnancy के दौरान fever आने से इसका बच्चे पर या pregnancy पर क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। तो pregnancy में fever आने के बहुत से अलग अलग कारण हो सकते हैं। अगर ये नॉर्मल वायरल fever हुआ या शॉर्ट टाइम के लिए हुआ तो जनरली ये हार्मफुल नहीं होता है, बच्चे पर या मदर पे इसका कोई हार्मफुल इफ़ेक्ट नहीं होता, क्योंकि बॉडी में इस वायरल fever से फाइट करने के लिए इम्यूनिटी होती है। लेकिन बहुत से वायरस और बैक्टीरिया हार्मफुल हो सकते हैं। सीवियर वायरल इन्फेक्शन या सीवियर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से अगर fever आ रहा हो और fever के साथ कुछ एसोसिएटेड सिम्टम भी हो तो ये हार्मफुल हो सकते हैं, क्योंकि ये वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन मदर से baby में पहुंचते हैं, प्लासेंटा को क्रॉस करके baby में पहुंचते हैं और baby को नुकसान पहुंचा सकते हैं। baby में कुछ कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटीज़ आ सकती हैं या मिसकैरेज होने का ख़तरा भी हो सकता है।
तो ये पता लगाना थोड़ा मुश्किल होता है कि कौन सा fever आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा और कौन से fever से आपको या आपके बच्चे को नुकसान हो सकता है। ये देखना ज़रूरी है कि fever pregnancy के पहले 3 महीने में आ रहा है या उसके बाद आ रहा है, fever के साथ कोई सिम्टम है या नहीं है, जैसे fever के साथ स्किन पर रेडनेस आना या रैशेज़ होना, fever के साथ सर्दी या खांसी होना या पेट में दर्द, उल्टियाँ या पेशाब में जलन होना, ये सारी चीज़ें देखना ज़रूरी है। तो अगर आपको fever आने लगे और fever के साथ कोई और सिम्टम ना हो तो आप टैबलेट पैरासीटामोल ले सकते हैं जो डोलो 650 नाम से मिल जाती हैं। लेकिन मेडिसिन लेने पर भी अगर fever सेटल ना हुआ तो आपको आपके डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। आपके डॉक्टर आपको कुछ ब्लड टेस्ट, यूरिन टेस्ट और सोनोग्राफी एडवाइस करेंगे। ये ब्लड टेस्ट और यूरिन टेस्ट करवाना ज़रूरी होगा इन्फेक्शन की जानकारी के लिए। अकॉर्डिंगली आपके डॉक्टर आपको कुछ मेडिकेशन एडवाइस करेंगे या हो सकता है आपको हॉस्पिटल में एडमिट भी होना पड़े। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।